उत्तराखंड सरकार ने कोरोना कर्फ्यू 15 दिनों के लिए बढ़ा दिया है। अब प्रदेश में कर्फ्यू की बंदिशें 5 अक्टूबर तक के लिए लागू रहेंगी। मुख्य सचिव एवं राज्य आपदा प्रबंधन प्राधिकरण के मुख्य कार्यकारी अधिकारी डॉक्टर सुखबीर सिंह संधू ने कोविड कर्फ्यू के संबंध में सोमवार को नई गाइडलाइन जारी की है। एसओपी में इस बार कोई राहत नहीं दी गई है, पुरानी बंदिशें बरकरार रहेंगी। उत्तराखंड में 5 अक्टूबर तक के लिए कोविड कर्फ्यू बढ़ाया गया है। कोविड कर्फ्यू चारधाम यात्रा और प्राइमरी स्कूलों के खोलने को लेकर जिलाधिकारी ने मानक तय किए। बाहरी राज्यों से आने वाले लोगों को कोरोना वैक्सीन की डबल डोज का प्रमाण जरूरी होगा। मैरिज हॉल 50% क्षमता के साथ खोलेंगे। कोरोना की जांच रिपोर्ट दिखानी जरूरी होगी। सुबह 8 बजे से शाम 9 बजे तक बाजार, होटल, भोजनालय, ढाबे रात 10 बजे से सुबह 6 बजे तक बंद रहेंगे। शवयात्रा में अब भी 50 लोग से ज्यादा लोग इकट्ठा नहीं हो पाएंगे। साथ ही सामाजिक, राजनीतिक, मनोरंजक, सांस्कृतिक और बड़ी सभाएं प्रतिबंधित रहेंगी। कॉन्फ्रेंस हॉल, स्पा और जिम, सैलून को 50% क्षमता के साथ खोलने की अनुमति है। सरकारी और गैर सरकारी प्रशिक्षण संस्थान भी खोलेंगे। तो हमारे ब्यूरो चीफ सुरेंद्र ढाका जी लगातार हमारे साथ बने हुए हैं। सुरेंद्र जी, दो स्थितियां पैदा हो गई। एक तरफ सरकार ने जो कोरोना कर्फ्यू है उसको लगातार जारी रखने का फैसला किया है, लेकिन दूसरी तरफ स्कूल खोल दिए गए हैं, बाकी चीजें जो यात्रा है, चारधाम यात्रा, उसको खोल दिया गया है। तो ऐसा नहीं लग रहा कि सरकार भी थोड़ी सी पशुपेश की स्थिति में है? एक तरफ कर्फ्यू बढ़ा भी रही है, दूसरी तरफ सारी चीजें अनलॉक भी कर रही है।
जी बिल्कुल, देखिए संतोष, मैंने पहले भी आपसे कहा था कि जो सरकार जो बच्चों को स्कूल खोलने का फैसला है वो असमंजस में है। सरकार भी जिस तरह से सरकार सोच रही थी कि सेफ है स्कूल खोल दिए जाएंगे, तो अब सरकार के सामने एक मुसीबत खड़ी होगी। सरकार तमाम तरह के कर्फ्यू का ऐलान भी कर रही है और सारी चीजें खुलती भी धीरे धीरे जा रही हैं।
हम्म
आप देखेंगे कि जो उत्तराखंड में जो कोरोना का आंकड़ा था वो अब बहुत कम आ रहा था, चार पाँच छह सात पूरे उत्तराखंड की अगर बात करें, लेकिन पिछले आप एक हफ्ते सात दिन का अगर रिकॉर्ड देखेंगे तो पैंतालीस, पैंतीस और पच्चीस, बीस, इक्कीस, इस तरह से जो कोरोना का आंकड़ा धीरे धीरे ही सही लेकिन बढ़ रहा है।
हम्म
उसको देखकर सरकार ने कर्फ्यू की जो गाइडलाइन के का जो नए नए कर्फ्यू का ऐलान किया है पांच अक्टूबर तक, सरकार अपनी तरफ से प्रयास कर रही है, लेकिन सरकार अभी कंफ्यूजन में है। दो तरह की जो स्थिति कोरोना को के गाइडलाइन को लेकर है, अंदर कुछ और है, बाहर कुछ और है। कोरोना के जो गाइडलाइन के चलते जिस तरह आपने सैलून का जिक्र किया, जिम का जिक्र किया, रेस्टोरेंट का जिक्र किया, बार खुल, पब खुल रहे हैं, जिम खुल रहे हैं, कौन उसमें ध्यान रख रहा है, ये सबसे बड़ी सोचने वाली बात है कि कौन कौन उसकी मॉनिटरिंग कर रहा है, मॉनिटरिंग कोई कर भी रहा है कि नहीं कर रहा है। और जो बॉर्डर से लोग आ रहे हैं उनसे आप देखेंगे जो दिन में लोग आ रहे हैं उनकी जांच की जा रही है, उनसे डबल वैक्सीन की रिपोर्ट मांगी जा रही है और तमाम तरह की चीजें उनसे मांगी जा रही है।
जी हम्म
लेकिन आठ बजे के बाद अगर बॉर्डर से आप आ रहे हैं तो बॉर्डर खुले हैं, तो जाहिर सी बात है असमंजस की स्थिति में है।
जी
जो ब्यूरोक्रेट इस नियम को बना रहे हैं उन्हें ध्यान रखना होगा कि एक नियम बनाए पूरे प्रदेश के लिए और प्रदेश की जनता के लिए, ताकि उन्हें राहत हो और वो, वो भी असमंजस की स्थिति में ना रहे। संतोष।
बिल्कुल, और ये असमंजस की स्थिति पैदा होनी भी नहीं चाहिए, क्योंकि अगर सरकार ही असमंजस की स्थिति में रहेगी जनता भी कहीं ना कहीं डर के माहौल में जीने को मजबूर होगी। सुरेंद्र जी, आप हमारे साथ जुड़े, आपका बहुत बहुत शुक्रिया।
खबरों के निष्पक्ष विश्लेषण के लिए सब्सक्राइब करें Jantantra TV and press the bell icon. Never miss any update.
Download the Jantantra TV app available on Google Play and App Store. Download it now.